Welcome to pure cooking. चलिए आज बना लेंगे हैदराबाद के पुराने वक्तों की रेसिपी mutton kali mirchi roast. हल्की सी ग्रेवी के साथ में बहुत ही मुलायम सॉफ्ट mutton होता है और इसको आप मेहमानों के लिए भी बना सकते हैं और घर में कुछ स्पेशल ओकेजन हो तो भी बना सकते हैं। बहुत ही हल्की सी लाइट सी ग्रेवी के साथ में बहुत ही मज़ेदार सा ये सालन बनता है। इसके लिए सबसे पहले हमने mutton ले लिया है 500 ग्राम विद बोन है, आप चाहे तो बोनलेस ले सकते हैं। इसमें ऐड करेंगे एक प्याज, थोड़ा सा नमक, हल्दी पाउडर और ग्रीन चिल्ली पेस्ट है टू टी स्पून। हमने इसमें हल्दी ज़्यादा नहीं ऐड करना है क्योंकि हमें इसका कलर जो है वो हल्का सा ब्लैक रखना है। तो अब हम इसमें पानी ऐड करेंगे और प्रेशर कुक कर लेंगे mutton के सेवेंटी परसेंट पकने तक। उतनी देर में हमने mutton kali mirchi roast का मसाला तैयार करना है। इसके लिए मैंने लिया है थर्टी ग्राम के जितना खोपरा। खोपरा बहुत ज़्यादा ऐड करने की ज़रूरत नहीं है। साथ में हम ऐड करेंगे वन टीस्पून ज़ीरा और वन टीस्पून धनिया और इसको हल्का सा रोस्ट करेंगे। जैसे ही इसमें से खुशबू आने लगेगी हम इसमें बाकी के मसाले भी ऐड करेंगे। तो kali mirchi है तो इसलिए हम इसमें ऐड करेंगे टू टीस्पून भर के साबित kali mirchi. जो हमने ये ताज़ी kali mirchi पीस के डाली है, इससे इसका taste बहुत ही अच्छा आएगा। साथ में हमने दो हरी इलायची ऐड की है, क्वार्टर टी स्पून के जितना Shah Zeera है, थोड़ी सी Cinnaman stick है और दो लौंग है। ये सब चीज़ें डाल के हमने हल्का सा इसे रोस्ट कर लेना है। देखिए अभी अच्छे से मसाला भुन गया है तो स्टोव की फ्लेम बंद कर देंगे और बंद करके हमने ये सारे मसाले को ग्राइंड कर लेना है। तो थोड़ा सा पानी डाल दीजिए और इसे ग्राइंड कर लीजिए। और जैसे ही ये हल्का सा ग्राइंड हो जाएगा अब हम इसमें ऐड करेंगे हाफ कप के जितनी दही और दही को भी हमने इसी के साथ में पीस लेना है। तो ये देखिए मसाला हमारा तैयार है। इतनी देर में जो हमने mutton गलने के लिए रखा था वो भी अच्छे से गल गया है, प्रेशर रिलीज़ हो गया है प्रेशर कुकर का। अब ये देखिए इसको हल्का सा भून लेंगे क्योंकि प्याज थी इसमें तो हमने इसको अच्छा सा भून लिया है। प्याज भी अच्छे से गल गई है। अब हमने एक पैन गरम कर लिया है, इसमें जो हमने mutton पकाया है वो ऐड करेंगे। ध्यान रखिए कि आपने mutton हंड्रेड परसेंट नहीं गलाना है, नहीं तो फिर ग्रेवी पकते पकते mutton बहुत ज़्यादा घुल जाएगा। अब हम इसमें ऐड करेंगे हाफ कप के जितना ऑयल और आप देखेंगे कि आपने इसको हाई फ्लेम पर पकाएंगे तो बस दो मिनट में ही ये जो सालन है वो गाढ़ा होने लगेगा। तो अब हम इसमें जो हमने मसाला पीस के रखा था खोपरा और Black pepper वगैरह ये इसमें ऐड कर देंगे और अच्छे से मिक्स कर देंगे। तो हल्का सा मैंने ग्राइंडर के जार को धो के बस वन टेबल स्पून के जितना पानी डाल दिया है और अब हम इसको हाई फ्लेम पर ही पका लेंगे। जो mutton kali mirchi roast है वो ड्राई सा सालन होता है, सेमी thick gravy होती है, तो हमने इसको अच्छा सा हाई फ्लेम पर थिक होने तक पका लेना है। जैसे इस तरह से ये ग्रेवी थिक हो जाए और साइडों से ऑयल रिलीज़ होना शुरू हो जाए, हम स्टोव की फ्लेम लो करके बस पाँच मिनट के लिए इसे दम पे पका लेंगे। ये देखिए ऑयल भी रिलीज़ हो गया है और गाढ़ी हो गई है ग्रेवी और mutton पर स्टिक होने लगी है। अब हम स्टोव की फ्लेम बंद कर देंगे और बंद करके हमने इसमें ऐड करना है फ्रेशली पिसा हुआ black pepper powder one teaspoon. ये रेसिपी में Black pepper हीरो होता है जो बहुत ही मज़ेदार juicy mutton के साथ में mutton खाने का मज़ा देता है। तो अब हम इसको सर्व कर देंगे। तो जैसे मैंने आपको कहा, इसको आप मेहमानों के आने पर भी बना सकते हैं, रुमाली roti या फिर बघारे चावल के साथ में, या फिर आपने दाल चावल बनाया हो तो उसके साथ में भी बना सकते हैं। बहुत ही टेस्टी ये mutton बनता है। और यहाँ पर मैं आपको इसकी juicy mutton की पीस बता रही हूँ। ये देखिए कितना juicy mutton का पीस है, बहुत ही मज़ेदार लगता है इसमें mutton खाने में। तो ज़रूर ट्राई कीजिए ये mutton black pepper roast, जो कि बहुत ही पुराने वक्तों की रेसिपी है। और रेसिपी अच्छी लगती है तो लाइक ज़रूर करिए, वीडियो को शेयर कीजिए अपने ऐसे फैमिली और फ्रेंड्स से जिनको ये रेसिपी अच्छी लगेगी। और सब्सक्राइब कीजिए मेरे चैनल Pure Cooking को ऐसे ही यूज़फुल वीडियोस के लिए। और जो भी मेरा वीडियो देख रहे हैं प्लीज़ कमेंट भी करिए ताकि मुझे पता चले कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी।